हमारे मंत्रा ADCOM यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ट्रेनिंग, टेक्नो और ट्रेंडी वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। Hello friend, welcome to tutor Mantra training. इस ट्यूटोरियल में हम टाइमलाइन पे बेसिक एडिटिंग प्रोसेस के बारे में बता रहे हैं। तो अभी तक हमने आपको बताया इन और आउट लगाने के बाद आप किसी भी टाइमलाइन पर इन आउट लगा करके आप टाइमलाइन पे क्लिप को ला सकते हैं। टाइमलाइन पे क्या-क्या काम किया जा सकता है इसकी जानकारी के लिए सबसे आसान काम ये होता है कि आप क्लिप को सेलेक्ट करें और राइट क्लिक करें। राइट क्लिक करने के बाद आपके सामने जो लिस्ट आती है, ये लिस्ट बताती है कि हम टाइमलाइन पे क्या-क्या कार्य कर सकते हैं और क्या-क्या ऑप्शन हमारे सामने अवेलेबल हैं। सबसे पहले हम आपको कुछ नॉर्मल स्टैटिक्स बताते हैं किस तरीके से क्या होता है। सबसे पहले यहाँ पर यदि हमने इन आउट लगाया था तो सबसे पहले हम आपको इन आउट के बारे में बताना चाहते हैं। इन आउट को लगाने के बाद यदि आप इन आउट पे जाना चाहते हैं, इन पॉइंट पे जाना चाहते हैं, इन पॉइंट पे जाने के लिए हमारे पास शॉर्टकट कमांड है। इन पॉइंट पे जाना है तो जाने के लिए दो तरीके हैं, आप चाहें तो दो तीन तरीके हैं, आप जा सकते हैं। राइट क्लिक करके यहाँ पर ऑप्शन आता है गो इन पॉइंट, यानी शॉर्टकट कमांड है क्यू। क्यू पे क्लिक करें तो आप इन पॉइंट पे चले जाएंगे। यदि डब्ल्यू पे क्लिक करते हैं तो आप आउट पॉइंट पे चले जाते हैं। यदि आपने टाइमलाइन पर इन और आउट पॉइंट लगा रखा है और वहाँ पे जाना है तो इन पॉइंट पे जाने के लिए आपको क्यू बटन का प्रयोग करना है और आउट पॉइंट पे जाने के लिए आपको डब्ल्यू बटन का प्रयोग करना है। इसी तरीके से यदि आपको इन पॉइंट और आउट पॉइंट बढ़ाना घटाना हो तो आपके लिए सबसे आसान तरीका, जैसे कि हमने प्लेयर मॉनिटर में बोला था, आप आराम से आउट पॉइंट ओ बटन प्रेस करके उसके आउट पॉइंट की ड्यूरेशन को बढ़ा सकते हैं। पहले कर्सर को उस पोजीशन पे रखें जहां पर आप आउट पॉइंट लगाना चाहते हैं और वो बटन प्रेस करें तो आपका आउट पॉइंट ऑटोमेटिक वहां पे लग जाएगा। इसी तरीके से इन पॉइंट को बढ़ाना या घटाना है तो आप प्ले हेड को उस पोजीशन पे ले जाएं जहां पर आप इन पॉइंट लगाना चाहते हैं और आई बटन का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त माउस द्वारा भी इसकी लेंथ को कम या ज़्यादा किया जा सकता है। इन पॉइंट पे या आउट पॉइंट पे क्लिक करके आप उसकी इन और आउट पॉइंट के ड्यूरेशन को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त इन पॉइंट और आउट पॉइंट को हटाने के लिए कई सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं। आप राइट क्लिक करके क्लियर इन पॉइंट और क्लियर आउट पॉइंट पे क्लिक कर सकते हैं या इसके शॉर्टकट कमांड अल्टर आई और अल्टर ओ का प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर हम कीबोर्ड शॉर्टकट का प्रयोग करेंगे। यदि आपको एक बार में ही इन और आउट पॉइंट को हटाना है, शॉर्टकट कमांड तो इसका नहीं है, लेकिन राइट क्लिक करके आपको ये ऑप्शन मिलेगा clear in and out point. इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका इन और आउट पॉइंट हट जाएगा। इसलिए हम अंडू करते हैं और अंडू से आप शॉर्टकट कमांड से इसको हटाने की कोशिश करते हैं। अल्टर आई करेंगे तो इन पॉइंट हट जाएगा, अल्टर ओ करेंगे तो आपका आउट पॉइंट हट जाएगा। अब आप देखें इन और आउट पॉइंट कैसे पता चलता है कि इन और आउट पॉइंट कहाँ पे लगा हुआ है? आप देखिए यहाँ पर लाइट ग्रे है और यहाँ पर डार्क ग्रे है। लाइट ग्रे जहाँ पर है वहाँ पर उसके बॉर्डर पे आप देखिए एक रेड लाइन बनी हुई है। रेड लाइन और ये कलर शो करता है कि इस पोर्शन पे इन आउट मार्क लगा हुआ है। यदि आपको इसको हटाना है तो आपके सामने वही ऑप्शन है, right click clear in out. यदि आप यहाँ से नहीं करना चाहते हैं और यदि आपको यहाँ से कई कोई कारण है आपको राइट क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं होते हैं तो आप यहाँ पे मार्कर में आपके सामने अवेलेबल होगा clear in point and clear out point और clear in and out point, जिसका शॉर्टकट कमांड यहाँ पर एक्स दिया हुआ है। आप एक्स बटन का प्रयोग करके इन और आउट पॉइंट को हटा सकते हैं। आप राइट क्लिक करें और एक्स बटन दबाएं, आपका इन और आउट पॉइंट हट जाएगा। ये आपको सारे चारों विंडो में प्रयोग किया जाता है। इस विंडो में भी आप एक्स बटन का प्रयोग करके इन आउट को हटा सकते हैं। अब बारी आती है इन और आउट पॉइंट हटाने के बाद टाइमलाइन पे क्लिप्स के साथ और क्या-क्या कार्य किए जा सकते हैं। कट पॉइंट लगाने के लिए तो एडिट पॉइंट लगाने के लिए जिस ड्यूरेशन की क्लिप आप टाइमलाइन पे लाए हैं, यदि उसमें से किसी पार्ट को आपको हटाना हो तो उसके लिए हटाने के लिए क्या-क्या ऑप्शन हमारे सामने अवेलेबल है। सबसे पहले एडिट पॉइंट लगाने के लिए यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है add cut point selected track, shortcut command C है। आप क्लिप को सेलेक्ट करके सी बटन प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर एडिट पॉइंट कट पॉइंट लग गया है। ये देखिए आपका एडिट पॉइंट लगा हुआ है, ठीक है, ये एडिट पॉइंट लग गया है। अब एडिट पॉइंट पे लगने के बाद आप चाहें तो इन दोनों को बीच को ये मूव क्लिप को अन्य तरीके से छोटा करना चाहते हैं तो आप माउस द्वारा इस क्लिप को छोटा कर सकते हैं। किसी भी क्लिप के यहाँ पे क्लिप पे जब रखते हैं तो आप इस पे क्लिप पे माउस द्वारा इसको छोटा बड़ा या कर सकते हैं। जितना भी आपके सामने मीडिया फाइल में फुटेज अवेलेबल होगी उतनी बड़ी आप इसको कर सकते हैं। इसको हम लोग ट्रिम बोलते हैं। आप ट्रिम इन पॉइंट की तरफ से या आउट पॉइंट की तरफ से आसानी से कर सकते हैं। ट्रिम करने के लिए आपको माउस द्वारा इन पॉइंट आउट पॉइंट पे क्लिक करना है और अब माउस द्वारा लेफ्ट या राइट करके आपको ट्रिम आप कर सकते हैं। इसकी ड्यूरेशन आपके सामने या नीचे इन और आउट पॉइंट की ड्यूरेशन आपको यहाँ पर दिखती रहती है, आपने कितने पॉइंट छोटा किया कितने पॉइंट बड़ा किया। बढ़ाएंगे तो माइनस आएगा, घटाएंगे तो यहाँ पर प्लस आएगा। इस तरीका से आप यहाँ पे इन और आउट पॉइंट को अपनी आवश्यकता अनुसार छोटा या बड़ा कर सकते हैं। इसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है, इसको यदि हमें जरूरत पड़ती है मूव करने की, क्लिप को मूव करना है तो बहुत आसान काम है। यहाँ पर कई सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, कॉपी, कट एंड पेस्ट। इनका भी प्रयोग करके आप इसको कट कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। जैसे हम इस क्लिप को यहाँ से हटा करके यहाँ पे लाना चाहते हैं तो हमारे पास कई सारे ऑप्शन हैं। इसको हम लोग क्लिप मूवमेंट ऑन टाइमलाइन बोलते हैं। आप इसको यहाँ माउस द्वारा ड्रैग करके यहाँ पे आप रख सकते हैं। ये आपके माउस द्वारा आप ये काम कर सकते हैं। यदि आप माउस द्वारा नहीं करना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ से कंट्रोल एक्स कट करें या इस आइकन पे क्लिक करें, शॉर्टकट कमांड कंट्रोल एक्स है, या एडिट पॉइंट पे जा करके भी यहाँ से भी कट ऑप्शन का चुनाव कर सकते हैं। इसको कट करेंगे और जहाँ जिस लोकेशन पे आपको ये चाहिए वहाँ पर प्ले हेड को ले जाएं और कंट्रोल बी या यहाँ पर पेस्ट ऑप्शन का प्रयोग करें। आप देखें वो वाली क्लिप आपके इस लोकेशन पे आ गई है। आप कट कॉपी पेस्ट की वृद्धि द्वारा आप किसी भी क्लिप को टाइमलाइन पर कहीं दूसरी लोकेशन पे ले जा सकते हैं या इसको आप माउस द्वारा सेलेक्ट करके, अब आप देखें यहाँ पर सारी क्लिप्स आ गई हैं। यदि आप माउस द्वारा इसको पिक करके आप कहीं भी ले जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप केवल एक ही क्लिप को ले जा सकते हैं, आप एक से अधिक क्लिप को ड्रैग करके सेलेक्ट करें और उनमें से सारी क्लिप को एक साथ ड्रैग करके आप किसी भी लोकेशन पे ले जा सकते हैं, किसी अन्य ट्रैक पे ले जा सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं। अब आप देखिए यहाँ पर जब हम क्लिक करते हैं तो इसके साथ में ऑडियो भी मूव करती है। यदि आपको कहीं कभी-कभी आवश्यकता यह होती है कि हमें ऑडियो को छोटा या बड़ा करना पड़ता है या छोटा करना पड़ता है, या ऑडियो को क्रॉप करना पड़ता है या सुपर इम्पोज करना पड़ता है या डिलीट करना हो तो कैसे करेंगे। अब यहाँ पर ये ऑडियो और ये वीडियो के साथ में लिंक है, इसलिए ये दोनों काम एक साथ काम कर रहे हैं। अब कैसे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई पड़ेंगे, लिंक है या नहीं है। यहाँ पर राइट क्लिक करते हैं, राइट क्लिक करने के बाद हमारे सामने ऑप्शन आ जाता है, ये देखिए लिंक और ग्रुप। यहाँ पर इसको अनग्रुप करेंगे या लिंक करेंगे। पूरी टाइमलाइन को अनलिंक करने के लिए आप यहाँ इस बटन को सेट ग्रुप लिंक मोड पे क्लिक करें, जिसका शॉर्टकट कमांड है शिफ्ट एल। ये देखिए शिफ्ट एल है, ये इस पे हम क्लिक कर देते हैं या ये डिसेबल हो जाता है। ये लाइन आने का मतलब ये ऑप्शन डिसेबल है। अब आप ये केवल वीडियो और किसी ऑडियो को आराम से इसको आगे पीछे कर सकते हैं। जब आगे पीछे करते हैं तो यहाँ पे पता चलता है कि आपकी ओरिजिनल ऑडियो से कितने फ्रेम आपने प्लस किया है और कितने फ्रेम माइनस किया है। यदि आपने प्रीवियस तरफ सिंक आउट हुआ है तो माइनस दिखाएगा, यदि फॉरवर्ड की तरफ सिंक आउट हुआ है तो आपको प्लस फाइव दिखाई पड़ेगा। आप इस सिंक आउट की फ्रेम से अंदाजा लगा सकते हैं आपकी क्लिप सिंक है या नहीं है। तो इस तरीके से पूरी की पूरी टाइमलाइन या सीक्वेंस को आप लिंक या अनलिंक मोड में काम कर सकते हैं। यदि आप इंडिविजुअल कहीं काम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इसको इनेबल रखें और क्लिप को सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके यहाँ लिंक बटन पर जा करके इसको अनग्रुप कर दें। तो अब आप देखेंगे ऑडियो अलग हो जाएगी और वीडियो अलग हो जाएगी। अब इस, इस कंडीशन में आपका ये सिंक आउट के फ्रेम भी दिखाई नहीं पड़ेंगे। इसलिए इंडिविजुअल क्लिप पे ना कुछ करके हुए ग्रुप के साथ काम करना चाहिए। जब तक आपको आवश्यकता ना हो तब तक इसको अनग्रुप नहीं करना चाहिए। और यदि आप अनग्रुप किए बिना ही काम करना चाहते हैं कि आप किसी चीज़ को छोटा या बड़ा करना चाहते हैं, जैसे हम चाहते हैं यहाँ पर वीडियो को छोटा करना चाह रहे हैं लेकिन इसको हम ग्रुप में ही रखना चाहते हैं, तो हमारे सामने शॉर्टकट कमांड है अल्टर को प्रेस करें और वीडियो पे जाकर के इसको छोटा कर लीजिए। ऑडियो को आप बड़ा या छोटा करना चाहते हैं तो क्लिक करके आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। यदि आप इसकी क्लिप की ऑडियो को, ये क्लिप ग्रुप है, अभी देखिए ग्रुप की तरीके से काम कर रही है, जैसे हम अल्टर प्रेस करेंगे तो आप केवल ऑडियो को यहाँ पर इसको हम ऐसे कर सकते हैं। इसे हम लोग एल कट बोलते हैं, क्योंकि ऑडियो किसी और की, वीडियो किसी और का। तो आप इस तरीके से अल्टर प्रेस करके ऑडियो वीडियो के लिंक को बिना तोड़े, बिना अलग किए, लिंक और ग्रुप ऑप्शन को इनेबल रखते हुए आप ऑडियो और वीडियो की ड्यूरेशन को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जिसका शॉर्टकट कमांड है alter press by mouse. Okay, ये बहुत ही उपयोगी ऑप्शन है। जब हम कभी ऑडियो और वीडियो को सिंक आउट किए बिना ही ऑडियो की लेंथ और वीडियो की लेंथ को अलग-अलग रखना चाहते हैं तो हमारा ये टूल बहुत प्रयोग में आता है। अब आप बताना चाहते हैं ये ऑप्शन क्या-क्या अवेलेबल है। रिप्लेस क्लिप या कंट्रोल आर. रिप्लेस क्लिप का मतलब ये होता है कि आप किसी क्लिप को किसी अन्य क्लिप से रिप्लेस करना चाहते हैं, तो इसको हम पहले कॉपी करते हैं या यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। इस पे क्लिप पे जाकर के यहाँ पे जाएं। अब आपके सामने ऑप्शन आते हैं इस क्लिप में से क्या-क्या चीज़ आप इस पे जो है रिप्लेस करना चाहते हैं। पूरी क्लिप रिप्लेस करना चाहते हैं, क्लिप प्लस फिल्टर करना चाहते हैं, या केवल ऑडियो मिक्सर करना चाहते हैं, या फिल्टर करना चाहते हैं, या सब कुछ करना चाहते हैं। इस पर क्लिक करके आपको क्लिप आर करते हैं तो अब आप देखिए क्लिप आपकी ये रिप्लेस हो गई है। यानी आप टाइमलाइन में से किसी भी क्लिप को दूसरी क्लिप के ऊपर रिप्लेस करना चाहते हैं तो पहले इसको कॉपी करिए, फिर आप यहाँ पर रिप्लेस क्लिप का ऑप्शन है, इसका प्रयोग कर सकते हैं। और ये पेस्ट है, नॉर्मल कॉपी कट और कॉपी करते हैं तो जिस लोकेशन पे आप पेस्ट करेंगे उस लोकेशन पे ये पेस्ट हो जाएगा। अब बारी आती है डिलीट की। डिलीट करने के लिए नॉर्मली जो हम लोग क्या है डिलीट की का यूज करते हैं, सेलेक्ट करके आप डिलीट कर सकते हैं, तो वो आपको वो क्लिप आपके टाइमलाइन से डिलीट हो जाती है। लेकिन यही कार्य जब हम करते हैं तो यहाँ पर गैप छूट जाता है। यदि आप यह चाहते हैं कि आप क्लिप को डिलीट करें लेकिन गैप ना छूटे तो उसे हम लोग बोलते हैं रिपल डिलीट। रिपल डिलीट करने के लिए हमारा शॉर्टकट कमांड है अल्टर प्लस डिलीट। यदि हम इसको करते हैं, देखिए यदि हम इस क्लिप को यहाँ से डिलीट करते हैं तो गैप छूटता है। यदि हम रिपल डिलीट करते हैं, जिसका शॉर्टकट कमांड है अल्टर डिलीट, तो आपकी वो क्लिप डिलीट होती है और वो बीच का गैप खत्म हो जाता है। और तो हम लोग आपकी अपनी आवश्यकता अनुसार चाहे सैंपल डिलीट या रिपल डिलीट का प्रयोग करके आप अपनी टाइमलाइन पे वर्क कर सकते हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप किसी चीज़ को डिलीट करना चाहें, जैसे यहाँ पर राइट क्लिक करके डिलीट पर, डिलीट पार्ट का भी एक ऑप्शन है। आप केवल video no ripple, ripple delete video clip, ripple delete audio clip, ये सारे कई सारे ऑप्शन उपलब्ध हैं, उनका आप प्रयोग कर सकते हैं। ये देखिए, इसको हम करते हैं रिपल डिलीट ऑप्शन क्लिक करते हैं तो ये गैप खत्म हो जाता है। यदि आप इसी तरीके से जैसे बीच का गैप खत्म करना चाहते हैं, ब्लैंक एरिया को डिलीट करना है तो आप राइट क्लिक करके यहाँ से डिलीट गैप का प्रयोग कर सकते हैं, तो आपका गैप डिलीट हो जाएगा। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन ये होता है, जिस क्लिप के बीच में आपको गैप खत्म करना है पहले उस क्लिप को सेलेक्ट करें और बैक स्पेस प्रेस करें तो आपका वो गैप खत्म हो जाएगा। सारे गैप खत्म करना है तो आपको यहाँ पर रिपल सिंक ट्रैक ऑन होने चाहिए। रिपल ये वाला ऑप्शन रिपल मोड ऑन होना चाहिए। रिपल मोड ऑन नहीं है तो आपको समस्या हो सकती है। Link, unlink, set group, ungroup, मतलब ऑडियो वीडियो के लिंक को तोड़ने के लिए, जोड़ने के लिए इन सारी कीज और इनका शॉर्टकट प्रयोग किया जाता है। यदि हमने लिंक रखा है या नहीं रखा है, उनके लिए इन चारों में से किसी भी ऑप्शन का चुनाव कर सकते हैं। आप अपनी आवश्यकता अनुसार इनका प्रयोग कर सकते हैं। हम आपको देख दिखाते हैं पेस्ट भी दो प्रकार से, जैसे हमने इस क्लिप को कॉपी किया है, यहीं पे हम इसकी पेस्ट करना चाहते हैं, लेकिन नॉर्मली हम इसको ये पेस्ट करते हैं इस कंट्रोल बी में, तो ये देखो इसको ओवरलैप कर गया। लेकिन हमें इस क्लिप चाहिए, लेकिन ये ओवरलैप किए बिना। तो ये इसलिए होता है, यदि यहाँ पर हम देखें ओवरलैप मोड वर्क कर रहा है इसलिए ये ओवरलैप हुआ। यदि यहीं पे ये इंसर्ट मोड वर्क कर रहा होता तो यदि आप इस समय कंट्रोल बी करते तो आप ये एज ए इंसर्ट तरीके से ही पेस्ट होता। इसलिए इस ओवरराइट या पेस्ट इंसर्ट क्या करना है वो आपको डिपेंड करता है, आपके मोड के अनुसार पेस्ट काम करता है। अभी ये देखिए, इसमें हम सेलेक्ट करते तो ऑडियो और वीडियो दोनों एक साथ सेलेक्ट होते हैं, एक साथ मूव होते हैं। यदि इनका लिंक हमें ब्रेक करना है तो ब्रेक करने के लिए यहाँ राइट क्लिक करें, लिंक पे जाएं, अनग्रुप पे क्लिक करें। तो अब आप देखिए ये क्लिप अलग हो गई है और ये क्लिप अलग हो गई है। अब ये अलग-अलग तरीके से मूव हो रही हैं। यदि इनको दोबारा से मुझे लिंक करने का आवश्यकता पड़े तो उनको सेलेक्ट करके लिंक पे जाएं तो यहाँ सेट ग्रुप कर देंगे तो ये दूसरे से लिंक हो जाएंगे। एक बात और यहाँ पर हम बताना चाह रहे हैं आपको, यदि आप यहाँ चाहते हैं क्लिप को रखना चाहते हैं लेकिन आप क्लिप को देखना नहीं चाहते हैं, क्लिप आपको दिखाई ना पड़े और आप उस पर क्लिप आपके टाइम पर रखी रहे, तो इसके लिए हमारे पास राइट क्लिक करके एक ऑप्शन होता है इनेबल एंड डिसेबल, जिसका शॉर्टकट कमांड जीरो होता है। आप इसको सेलेक्ट करके जीरो प्रेस करेंगे तो ये क्लिप आप देखिए ग्रे हो गई है, थोड़ी सी ग्रे कलर ऊपर से आ गया है। तो ये क्लिप आपको यहाँ ना दिखाई पड़ेगी ना सुनाई पड़ेगी, और लेकिन ये क्लिप रहेगी। दोबारा से इसको एक्टिव करने के लिए राइट क्लिक करके आप क्लिप एनेबल पे दोबारा क्लिक करेंगे तो ये एनेबल हो जाएगी। अभी ये डिसेबल है, ये देखो दोबारा से एनेबल हो गई है। मीनू में भी इस एनेबल और डिसेबल का ऑप्शंस आपको क्लिप में आपको यहाँ पर उपलब्ध है, जिसका शॉर्टकट कमांड ये है। यदि आप लिंक वाले ऑप्शन ढूंढ रहे हैं वो भी आपको यहाँ पर उपलब्ध मिलेंगे। क्लिप की ड्यूरेशन यदि आपको यहाँ चेक करनी है तो आप ड्यूरेशन पे क्लिक करके यहाँ पर उसकी ड्यूरेशन को देख सकते हैं।
या इसको क्लिप को ड्यूरेशन को बढ़ाना है तो आप यहीं से बढ़ा भी सकते हैं और ओके करेंगे तो इसकी लेंथ बढ़ जाएगी। राइट क्लिक करके यहाँ से क्लिप की प्रॉपर्टीज वगैरह देख, इन सब के बारे में अभी हम आपको speed, time ramp, freeze frame इनके बारे में आगे ऑप्शंस आएंगे उनको बताएंगे। लेआउटर जो सेटिंग है इसके बारे में आगे चल के बताएंगे। अब एक ऑप्शन यहाँ पर प्रॉपर्टीज है, प्रॉपर्टीज को क्लिक करके आप क्लिप के बारे में इंफॉर्मेशन यहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। ये सारी बातें हुई जब हम लोग टाइमलाइन पे वर्क करते हैं कि क्लिप को कैसे छोटा करना है, कैसे बड़ा करना है, कब लिंक करना है, कब लिंक नहीं करना है, गैप कैसे ख़त्म होगा, रिपल ट्रिम कम करें कैसे होता है, नॉर्मल ट्रिम कैसे होता है, कट कैसे करेंगे, कॉपी कैसे करेंगे, एडिट पॉइंट कैसे लगाएंगे, ये सारी प्रोसेस इस टाइमलाइन पे सामान्य तौर पर डेली बेसिस पे हर एडिटर प्रतिदिन हर समय करता रहता है। आप इन चीज़ों को ध्यान में रखें और इनका प्रयोग आपको सदैव होता ही रहेगा। Thank you for watching.